Welcome back editors, आ चुका हूँ एक और नया शानदार स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल लेकर। दोस्तों आज के वीडियो में हम Kitne Armaan मान गाने के हार्ड बीट्स पर से पेक लगाकर beat sync status video create करने वाले हैं। दोस्तों आज का वीडियो एकदम कमाल का होने वाला है, इसे आप अंत तक जरूर देखें और ऐसे ही शानदार और बेहतरीन स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर इनेबल कर दीजिए।
Kitne Armaan मान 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 जागे तेरे वास्ते सोहणिए। Kitne Armaan मान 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 जागे तेरे वास्ते।
तो दोस्तों अगर आपको प्रीव्यू वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए। अगर आपको प्रीव्यू वाला स्टेटस डाउनलोड करना है तो इसको मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। स्टेटस बनने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो वेबसाइट की लिंक दी है उस लिंक पे क्लिक करके वेबसाइट से बीट मार्क प्रोजेक्ट और सेकी पेक प्रीसेट को अलाइट मोशन एप्लीकेशन में इंपोर्ट करके रखना है और ऑल मटेरियल से सभी मटेरियल्स को डाउनलोड करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्रोजेक्ट्स में जाकर जो बीट मार्क प्रोजेक्ट हमने इंपोर्ट किया है उसको ओपन कर लीजिए। बीट मार्क प्रोजेक्ट में हमने ऑलरेडी गाना ऐड किया हुआ है और जहां पर भी बीट चेंज होते हैं वहां पर हमने ऑलरेडी बीट मार्क ऐड कर दिए हैं। दोस्तों इसमें कुल इकसठ, इकसठ बीट्स है, इसलिए हमें इकसठ के इकसठ बीट्स में इमेजेस ऐड करने हैं सभी के सभी बीट्स में। दोस्तों स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जो उनतीस पॉइंट उनतीस सेकंड तक हम सभी बीट्स में इमेजेस ऐड करेंगे। इसके लिए आपको स्टार्टिंग में आ जाना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया में जाना है और जिन भी इमेज पर आपके वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करना है उन इमेजेस को वन बाय वन ऐड कर दीजिए। दोस्तों आज के वीडियो के लिए हम अनु-, अनुश्री माने के इमेजेस यूज करने वाले हैं। अगर आपको इमेजेस चाहिए एचडी क्वालिटी में तो इनको मैं ऑल मटेरियल्स में दे दूंगा जिप फाइल के द्वारा। सिर्फ आपको जिप फाइल को डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है, सभी इमेजेस आपके एक क्लिक में अपने मोबाइल में सेव हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपको अपने मोबाइल से 4K full HD images create करने हैं तो इसके ऊपर भी मैंने पहले वीडियो बना रखा है, उस वीडियो की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने मोबाइल से 4K full HD images create कर सकते हो। तो सिंपली से आपको फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फोटो को ऐड कर लीजिए। राइट साइड वाले तीन डॉट पे क्लिक करके इसे फिल कॉम्पोजिशन एरिया करके फुल स्क्रीन कर दीजिए। नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर जाकर इमेज का आगे वाला एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर दीजिए। दोस्तों मैं इकसठ के इकसठ इमेजेस ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस समझा देता हूँ।
A few moments later.
तो दोस्तों सभी इमेजेस को ऐड करने के बाद अब हमें इन इमेजेस पर इफेक्ट्स लगाने हैं। इमेजेस पर इफेक्ट्स लगाने के लिए मैंने जो आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट प्रोवाइड किए है उसको ओपन कर लीजिए। सेक इफेक्ट प्रीसेट में आपको पांच इमेजेस मिल जाएगी। पांचों पी इमेजेस पर हमने अलग अलग इफेक्ट्स ऐड किए हुए हैं। दोस्तों मैं आपको इजी वे में बताऊंगा कि किस इमेज पर कौन सा वाला इफेक्ट लगाना है, तो इसके लिए आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। या आप दोस्तों मैं जब बताऊंगा कि इस फोटो पर ये वाला इफेक्ट लगाना है तो वहाँ पर आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले वो इमेज है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। इफेक्ट्स में जाकर थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट्स कर लीजिए। इन इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। और दोस्तों अब मैं आपको इमेजेस का टाइमिंग बताऊंगा। दोस्तों आपको पहले वाले इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। पहले इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद आपको आगे जाना है दो पॉइंट जीरो छः सेकंड यानी कि आगे की तीन इमेज पर छोड़कर। उसके बाद दो पॉइंट जीरो छः सेकंड वाले इमेज पे क्लिक करना है, उस इफेक्ट्स में जाकर इसको पेस्ट इफेक्ट कर देना है। उसके बाद जाना है आपको चार पॉइंट ग्यारह यानी फिर से एक बार ती, तीन इमेज को छोड़कर चार पॉइंट ग्यारह सेकंड वाले इमेज पर ए वाला इफेक्ट पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद फिर से एक बार तीन इमेज छोड़ दीजिए और छः पॉइंट पंद्रह सेकंड वाले इमेज पर जाकर इस वाले इफेक्ट को पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद फिर आपको और तीन इमेज को छोड़ देना है और आठ पॉइंट इक्कीस सेकंड वाले इमेज पर जाकर ए वाला इफेक्ट पेस्ट कर दीजिए। दोस्तों सिर्फ इन पांच इमेज पर ए वाला पहला इफेक्ट आपको पेस्ट कर देना है, मैंने आपको टाइमिंग के साथ बताया है। उसके बाद दोस्तों आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लेना है और दूसरे इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी करना है। दूसरे इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। और दोस्तों हमने बीच बीच में जो पहला इफेक्ट लगाया था उसके बाद जो बीच में तीन इमेजेस छोड़ी थी तो मैं आपको टाइमिंग के साथ भी बताऊंगा। जीरो पॉइंट जीरो सत्रह यानी कि सेकंड नंबर वाली इमेज उससे आगे तीन इमेज है लगातार, यानी कि तो ए, ए वाली एक पॉइंट जीरो तीन सेकंड वाली और आगे की एक पॉइंट उन्नीस सेकंड वाली, इन तीन इमेज पर वाला इफेक्ट पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद एक इमेज छोड़ दीजिए, उस पर हमने पहला इफेक्ट लगा दिया है। उसके बाद उसके अगले वाले तीन इमेज पर वाला दूसरा इफेक्ट लगा दीजिए। इन तीन इमेज पर दूसरा वाला इफेक्ट लगा देने के बाद दो पॉइंट बाईस से लेकर चार पॉइंट ग्यारह सेकंड के बीच में जो इमेज है तीन, उन पर ए वाला इफेक्ट लगा देने के बाद सिर्फ एक इमेज छोड़ दीजिए। उसके बाद फिर से एक बार चार पॉइंट सत्ताईस से लेकर छः पॉइंट पंद्रह सेकंड वाले चार पॉइंट सत्ताईस से लेकर छः पॉइंट पंद्रह सेकंड के बीच में जो तीन इमेजेस है उन तीन इमेजेस पर आपको ये वाला दूसरा इफेक्ट फिर से एक बार पेस्ट कर देना है। उसके बाद आगे जाना है, आपको एक इमेज छोड़ देना है और सात पॉइंट जीरो एक से लेकर आठ पॉइंट इक्कीस सेकंड के बीच में जो तीन इमेजेस है उन तीन इमेजेस पर आपको ये वाला दूसरा इफेक्ट पेस्ट कर देना होगा। तो दोस्तों कुल आपको बारह इमेजेस पर ए वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है स्टार्टिंग में। तो दोस्तों पहले और दूसरे इफेक्ट का हमारा काम यहाँ पर हो, हो चुका है पूरा। पहला और दूसरा इफेक्ट मिलकर हमने नौ पॉइंट जीरो पाँच सेकंड तक सभी इफेक्ट लगा दिए हैं। उसके बाद दोस्तों आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लेना है और तीसरे इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी कर लेना है। तीसरे इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। बीट मार्क प्रोजेक्ट में आने के बाद सिर्फ ये इफेक्ट हमें तीन इमेजेस पर लगाना है, तो सीधे चले जाना है आपको नौ पॉइंट जीरो पाँच सेकंड वाले बीट मार्क पर। वहाँ पर आने के बाद नौ पॉइंट जीरो पाँच से लेकर पंद्रह पॉइंट ग्यारह सेकंड के बीच में जो तीन इमेजेस है उन तीन इमेज पर आपके वाला तीसरा इफेक्ट लगा देना है। सिर्फ इन्हीं तीन इमेज पर जो ड्यूरेशन में ज़्यादा लंबी इमेजेस है उन तीन इमेज पर आपको ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। नौ पॉइंट जीरो पाँच से लेकर पंद्रह पॉइंट ग्यारह सेकंड के बीच में जो तीन इमेजेस है, इन तीन इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद तीसरे इमेज का भी हमारा काम हो चुका है। उसके बाद सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लीजिए और दोस्तों चौथे इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी कर लीजिए। चौथी इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन करने के बाद आपको सीधे चला जाना है पाँच पॉइंट ग्यारह सेकंड पर। दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, मैं आपको बताऊंगा कि ट्रिक के साथ किस तरह से आप इसको आगे बचे हुए पंद्रह पॉइंट ग्यारह से लेकर बचे हुए एंड तक हमारे जो बचे हुए बीट्स है दोस्तों करीब करीब पैंतीस और छः इकतालीस बीट्स बचे हैं, उनमें हमें एक, एक दो इफेक्ट लगाने हैं। उसमें से चौथा इफेक्ट है उसको पैंतीस इमेज पर लगाना है और जो हमारे बचे हुए छः इमेजेस होंगे उन पर पांचवा इफेक्ट लगा देना है। दोस्तों आपको पंद्रह पॉइंट ग्यारह सेकंड वाले बीट मार्क पर आना है और पंद्रह पॉइंट ग्यारह सेकंड वाले बीट मार्क से छब्बीस सॉरी सोलह पॉइंट उनतीस पंद्रह पॉइंट ग्यारह से लेकर सोलह पॉइंट उनतीस सेकंड के बीच में जो पाँच इमेजेस है उन पांच इमेज पर आपको सबसे पहले ये वाला इफेक्ट लगा देना है। तीन हो गई, चौथी और पांचवी। दोस्तों इन पांच इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद आपको ये करना है, सिंपली से एक इमेज छोड़ देना है। सोलह पॉइंट उनतीस वाली इमेज पर हमें पांचवा इफेक्ट लगा देना है, इसके लिए एक इमेज छोड़ दीजिए। उसके बाद फिर पांच इमेज पर सत्रह पॉइंट सोलह से लेकर उन्नीस पॉइंट जीरो चार के बीच में जो पांच इमेजेस है और, और पांच इमेज पर आपको ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। दोस्तों आप समझ गए होंगे, ये प्रोसेस आपको एंड तक कर लेने है। सिंपली से आपको क्या करना है, पांच इमेज पर चौथा इफेक्ट लगा देने के बाद उसके अगले वाले छठी इमेज है उस पर पांचवा इफेक्ट लगा देना है। फिर से एक बार पांच इमेज पर चौथा इफेक्ट, उसके बाद उसके अगले वाले इमेज पर ये वाला। दोस्तों इन पांच इमेज पर ये वाला चौथा इफेक्ट लगा देने के बाद एक इमेज छोड़ दीजिए। उसके बाद उन्नीस पॉइंट इक्कीस से लेकर इक्कीस पॉइंट जीरो नौ सेकंड के बीच में जो और पांच इमेजेस है और उन पांच इमेज पर आपको ये वाला चौथा इफेक्ट लगा देना होगा। इन पांच इमेज पर चौथा इफेक्ट लगा देने के बाद दोस्तों आपको उसके अगले वाले इमेज पर ये वाला पांचवा इफेक्ट लगा देना है। तो दोस्तों पांचवा इफेक्ट भी आपको तो इन पांच इमेज पर ये वाला इफेक्ट लगा दीजिए। उसके बाद दोस्तों मैं आपको अब आपको क्या करना है, सिंपली से पांच इमेज पर इफेक्ट लगा देने के बाद उसके अगले वाले पे पांचवा इफेक्ट लगा देना है। उसके बाद फिर से एक बार पांच इमेज पर चौथा इफेक्ट, फिर से एक बार एक इमेज पर पांचवा इफेक्ट, इस तरह से दोस्तों अल्टरनेटिव आपको ये वाला प्रोसेस करते रहना है। दोस्तों पैंतीस इमेज पर आपको चौथा इफेक्ट लगा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लेना है और पांचवें इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी कर लीजिए। पांचवें इमेज इमेज के इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए और दोस्तों आपको सोलह पॉइंट उनतीस, उन्नीस पॉइंट जीरो चार, इक्कीस पॉइंट जीरो नौ, सोलह पॉइंट उनतीस पर आ जाए। सबसे पहले सोलह पॉइंट उनतीस, उसके बाद उन्नीस पॉइंट जीरो चार। दोस्तों उन छः इमेज के टाइमिंग में बता देता हूँ जिन पर आपको पाँच वाला पांचवा इफेक्ट लगा देना है। उन्नीस पॉइंट जीरो चार सेकंड वाले इमेज पर वाला इफेक्ट पेस्ट कर दिए। उसके बाद दोस्तों आपको इक्कीस पॉइंट जीरो नौ, उसके बाद तेईस पॉइंट चौदह, तेईस पॉइंट चौदह के बाद आगे जाना है पच्चीस पॉइंट उन्नीस, पच्चीस पॉइंट उन्नीस के बाद सत्ताईस पॉइंट चौबीस, सत्ताईस पॉइंट चौबीस होने के बाद आखिरी पांच इमेज पर आपको चौथा इफेक्ट लगा देना होगा। दोस्तों इन सभी इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद हमारे सभी इमेज में सभी इफेक्ट पेस्ट हो जाएंगे। सिर्फ आपको अपना यूट्यूब, INSTAGRAM, Telegram जो लोगो ऐड करना है उसको ऐड करके एंड तक एक्सटेंड कर दीजिए। दोस्तों हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें एक वीडियो इफेक्ट ऐड करना है। फायर पार्टिकल इफेक्ट आपके पास होगा क्योंकि बहुत सारे वीडियो में मैंने यूज़ किया है तो आपके पास होगा, अगर नहीं है तो ऑल मटेरियल्स में आपको मिल जाएगा ये वाला इफेक्ट, इसको आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद इसको सिलेक्ट कर लीजिए, मूव एंड ट्रांसफर में जाकर दो नंबर वाला रोटेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको माइनस नाइन्टी डिग्री में रोटेट कर दीजिए। बैक आकर थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे फिल कॉम्पोजिशन एरिया करके फुल स्क्रीन कर दीजिए। ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी में जाकर लाइटन में स्क्रीन एनेबल कर दीजिए और इसकी ऑपेसिटी आपको नाइन्टी नाइन्टी परसेंटेज तक रखनी है। ये करने के बाद दोस्तों हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो चुका है। सिर्फ आपको इसका एक्स्ट्रा पार्ट कट कर देना है और आपको अपना लोगो लगाना होगा, सोशल मीडिया लोगो। दोस्तों ये करने के बाद हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो चुका है। आप यहाँ से वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सेटिंग के बगल में जाकर वीडियो का export resolution one zero eight zero pixel select करके वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में रेजोल्यूशन सपोर्ट नहीं करेगा दोस्तों आप सेवन ट्वेंटी पिक्सल में भी वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर दोनों में भी नहीं होगा तो दोस्तों लेटेस्ट वाला वर्जन आप इंस्टॉल कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर एनेबल कर दीजिए। दोस्तों मिलता हूँ एक और ऐसे बेहतरीन स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए एडिटिंग करते रहो, अपने भाई को मत भूल जाना। जय हिंद।